मास्क बनाने की विधि डॉक्टर शक्ति मेहरोत्रा प्रस्तुत कर रही हैं।
Thank you sir. मैं नमस्कार, शक्ति मेहरोत्रा आपको मास्क बनाने की सरल विधि से परिचित कराती हूँ। मास्क बनाने के लिए हमें जिन सामग्रियों की ज़रूरत पड़ेगी पहले तो उनको बताते हैं। इसके लिए हमें पॉली बैग की ज़रूरत पड़ेगी जो कि बहुत ही आसानी से घरों में उपलब्ध होता है। सामान लाते हैं और हम उसको रखते हैं इस्तेमाल के लिए। ये पॉली बैग इसके इस्तेमाल के लिए, इससे हम मास्क बनाएंगे। पॉली बैग के अलावा हमें जिन सामग्रियों की ज़रूरत पड़ेगी उसमें रबर बैंड्स, स्टेपलर, कैंची, ये सामान है। अब हम इसकी विधि शुरू करते हैं। बहुत ही सरल विधि है। हम पॉली बैग को इस तरीके से फोल्ड करेंगे कि वो एक आयताकार रूप ले ले, इस तरीके से। इस आयताकार रूप लेने के बाद हम इसके किनारों को कट करेंगे। कट करने से क्या होगा कि इसकी हर परत अलग-अलग हो जाएगी। इन किनारों को कट करने से इसकी हर परत अलग-अलग हो जाएगी। हमने अलग करके रखी है सुविधा के लिए। इस तरीके से हमें चाहिए एक परत, दो परत, तीन परत और चार परत। हम इनमें से दो परत को निकाल के अपना मास्क बनाएंगे। इन दो परतों को एक के ऊपर एक बराबर से रख लेने के बाद हम इनको उस तरह से फोल्ड करेंगे जिसको हम बचपन में कहते थे, पंखा बनाते थे पेपर का, जिसको पेपर फैन फोल्डिंग कहते हैं। बहुत ही आसान। ये देखिए, हम इसमें अपने घर में बच्चों की मदद भी ले सकते हैं, उनका भी मनोरंजन हो जाएगा। इस तरीके से हम इसको फोल्ड करते जाएंगे बहुत ही आसानी से, जैसे पेपर फोल्ड करते हैं पंखा बनाने के लिए, उस तरह से। ये जब ये फोल्ड हो जाएगा तो हम इसकी पहली परत और इसकी आखिरी परत को खोल देंगे। देखिए, खोल देने के बाद हमें स्टेपलर की मदद कर से इसकी दोनों किनारों को सील कर देना है। ये देखिए, इसी तरीके से ये किनारा भी, ये सील हो जाने से हमारा ये मास्क का पहला स्वरूप तैयार हो जाएगा। अब हमें इनके दोनों किनारों को सीधा रखना है और अब रबर बैंड की सहायता से दो रबर बैंड ले लेते हैं। इनको हमें ऐसे फोल्ड करना है। ये देखिए, फोल्ड करने के बाद हमें इस स्टेपलर से इसको फिर से सील कर देना है।
इसी तरीके से इस किनारे पर भी ये देखिए, ये सील कर दिया। सील कर देने से हमारा मास्क तैयार हो गया। अब इसको हम खोलेंगे अगर तो ये बिल्कुल बाज़ार के मास्क की तरह खुल जाएगा। ये देखिए तैयार। इन रबर बैंड की सहायता से हम इसे कान पे लगा के पूरा खोल देंगे तो हमारा नाक और मुंह सुरक्षित हो जाएगा किसी भी बाह्य संक्रमण से। इस तरह का मास्क बनाने की विधि बहुत सरल है, बहुत आसान है और इसमें किसी भी तरीके की बाहरी सामग्री की आवश्यकता नहीं है। हम इसको, इन रबर बैंड्स को, ये हमारे पास इसी के किनारी हैं, इनको हमने काट लिया है। हम चाहें तो इसको किनारे पे ऐसे लगा के सिल भी सकते हैं, जो कि हमें बाद में बांधने के काम आएंगे। अगर आप रबर बैंड का इस्तेमाल नहीं कर सकते, करना चाहते हैं या असुविधा होती है, तो हम इन किनारियों को सिल के इनसे अटैच कर लेंगे और इन्हें बांधने के लिए प्रयोग करेंगे। इस तरीके से यह विधि मास्क बनाने की सबसे सरल विधि है, जिसे हम कभी भी तुरंत बना सकते हैं।
डॉक्टर शक्ति इस मास्क को लगा सकते हैं?
जी। जी ज़रूर लगा सकते हैं, आप प्रयास करें।
दीजिए।
मेरे पास एक छोटा मास्क है, इसको हम भी लगा के दिखा सकते हैं। ये कितनी आसानी से आ गया और बहुत ही प्रभावी बाह्य संक्रमण को रोकने के लिए घर में उपलब्ध सामग्रियों से बना मास्क है।
हाँ, डॉक्टर डॉक्टर मेहरोत्रा, ये बताएं कि आ, कई बार ऐसा होता है कि आ, हमारे पास पॉली बैग उपलब्ध न हो, जैसे मान लीजिए हम कहीं जर्नी में हैं और उस समय हमें ये आवश्यकता पड़ रही है मास्क की और मास्क उपलब्ध नहीं हो पा रहा है।
जी सर। जी। जी। जी सर। उसका भी एक उपाय है सर।
ओके,
यदि हमारे पास पॉली बैग नहीं उपलब्ध है या हम किसी ऐसे स्थान पर फंस गए हैं जहां पर हमें मास्क की तुरंत आवश्यकता है, तो हम अपना रुमाल इस्तेमाल करके भी मास्क बना सकते हैं।
ग्रेट।
उसके लिए हमें रुमाल की आवश्यकता पड़ेगी और मात्र दो रबर बैंड्स की ज़रूरत पड़ेगी। जैसे ये रुमाल है, बस इसको हमें एक तरीके से फोल्ड करना है जो हम आपको बताते हैं। ये देखिए, पहला फोल्ड, दूसरा फोल्ड, इसी तरीके से एक फोल्ड और करेंगे और इसे भी फोल्ड करेंगे बराबर से। अब हम इसको कम्प्लीटली फोल्ड कर देंगे इस तरह से। अब हम दो रबर बैंड्स लेंगे और दोनों किनारों पे लगाएंगे, इधर से इतना और इस तरह से इधर से इतना। लगाने के बाद हम इसको अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे। ये देखिए, इस तरह से हमारा तुरंत का एक मास्क तैयार हो जाएगा।
ये इसको खींच के लगाएंगे तो ये
ओके, ये एक टेम्प्रोरी अरेंजमेंट कर सकते हैं।
टेम्परेरी अरेंजमेंट है, आप इसको लगा के सुरक्षित रह सकते हैं किसी भी भीड़ भाड़ वाले इलाके में। इसको खींच के आप लगाएंगे।
Thank you, thank you doctor Mehrotra, it's really a great thing.
ji जी
कई बार ऐसी परिस्थिति आती है कि हमारे पास सारी सामग्री उपलब्ध नहीं होती, लेकिन हैंकी अवश्य हमारे पास होती है, तो उसका हम उपयोग करके भी इस कोविड नाइन्टीन के संक्रमण से अपने को बचा सकते हैं।
हम्म जी जी मास्क बचाव कर सकते हैं।